दो तीन सितंबर 2022 संतान सप्तमी पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि संतान सप्तमी का व्रत कब किया जाएगा, दो या तीन सितंबर को, और इसका शुभ मुहूर्त और पूजा विधि क्या होगी। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। दोस्तों, संतान सप्तमी का व्रत हर साल भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को किया जाता है। इस दिन भगवान शिव माता पार्वती की विशेष पूजा की जाती है। यह व्रत मुख्य रूप से संतान प्राप्ति, संतान की रक्षा, संतान की आयु, संतान की खुशहाली के लिए और समृद्धि के लिए किया जाता है। भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की सप्तमी के व्रत का विशेष महत्व माना जाता है। यह व्रत हिंदी पंचांग के अनुसार भादो मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि के दिन रखा जाता है। हर साल संतान सप्तमी मनाने की तिथि अलग अलग होती है। चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं संतान सप्तमी का व्रत यानी कि इसका शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, पूजा विधि क्या रहेगी और क्या महत्व है। सप्तमी का विशेष महत्व होता है क्योंकि सप्तमी संतान सप्तमी का व्रत स्त्रियों द्वारा पुत्र प्राप्ति की इच्छा के लिए किया जाता है। यह व्रत संतान के सारी परेशानी के निवारण के उद्देश्य किया जाता है। संतान की सुरक्षा का भाव लेकर स्त्रियों के द्वारा इस व्रत को पूरे विधि विधान के साथ किया जाता है। इस व्रत को पुरुष अर्थात माता पिता दोनों मिलकर इस व्रत को रखते हैं। चलिए आप जानते हैं कि संतान सप्तमी व्रत की तिथि और शुभ मुहूर्त क्या है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आपको मेरे वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य कर दीजिएगा। दोस्तों, इस साल 2022 में संतान सप्तमी का व्रत दो और तीन सितंबर दोनों दिन रखा जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये दो सितंबर और तीन सितंबर दोनों दिन यानी कि रहेगी। दोस्तों, ये तीन सितंबर को सूर्य उदय व्यापनी रहेगी और दो सितंबर को ये दिन में रहेगी। दो सितंबर 2022 दिन शुक्रवार को यानी कि दोपहर आज एक बजकर पचास मिनट पर इसका यानी कि शुरुआत होगा और तीन सितंबर 2022 शनिवार को दोपहर बारह बज के पच्चीस मिनट पर ये यानी कि समाप्ति होगी। उदया तिथि के हिसाब से ये तीन सितंबर को भी मनाई जाएगी और आज ये दो सितंबर को भी यानी रहेगी, यानी कि दो और तीन सितंबर दोनों दिन आप संतान सप्तमी की पूजा विधि यानी कि और इसकी यानी कि पूजा कर सकते हैं। इस व्रत को आप दोनों ही दिन रखकर पूजा कर सकते हैं। दोस्तों, इस व्रत की जो शुभ यानी कि समय रहेगा, पूजा का जो शुभ समय रहेगा वो हम आपको बताते हैं, आप नोट कर लीजिए।
संतान सप्तमी व्रत की पूजा विधि। इस व्रत में सुबह जल्दी उठकर नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र पहन लें, सुबह शिव जी की पूजा करें, माता पार्वती की पूजा करें, तत्पश्चात संतान सप्तमी व्रत तथा पूजन का संकल्प लें, फिर निराहार रहते हुए शुद्धता से आप पूजा का यानी कि सामान तैयार करें, जैसे कि खीर, सात पुआ या मीठी पूड़ी। फिर पूजन स्थल को आप गंगा जल छिड़क कर यानी कि तैयार कर लें। फिर लकड़ी की चौकी पर आप लाल वस्त्र बिछाएं। फिर शिव परिवार की प्रतिमा तस्वीर को स्थापित करें, कलश की स्थापना करें। कलश में जल, सुपारी, अक्षत, सिक्का डालकर उस पर आम का पत्ता लगाकर उसके ऊपर दिया रखें। पहले चावल रखें, फिर आप दिया रखें। चावल के ऊपर एक दीपक रखें और भगवान को चंदन यानी कि अर्पित करें। और फिर जो महाप्रसाद आपने बनाया है, सात सात पुए आटे के और शक्कर से बने हुए, इसको आप केले के पत्ते में बांधकर रख दें भगवान शिव के सामने, माता पार्वती के सामने। इस व्रत को पुए का भोग लगाने का विशेष महत्व होता है। फिर आप फल, फूल, घी, धूप से विधिवत पूजा यानी करें। तो देखिए, सबसे पहले हम आपको बता दें कि शुभ मुहूर्त क्या है। तो देखिए, आपको यानी कि अगर तीन सितंबर को करना है तो बारह बज के पच्चीस मिनट से पहले आप पूजा कर लें। शुभ मुहूर्त यानी कि आप चाहें तो तीन सितंबर को दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेके दोपहर बारह बज के पच्चीस मिनट के पहले पहले बीच में कर लें। और अगर दो सितंबर यानी कि दो सितंबर को कर रहे हैं आज के दिन, तो आज के दिन आपको उसका शुभ मुहूर्त हम बता देते हैं। एक बजकर पचास मिनट से लेकर के फिर आप यानी कि शाम चार बजकर दस मिनट के बीच आप पूजा कर सकते हैं। और पूजा पाठ करने के बाद फिर आप जो भी सारी सामग्री आपने यानी कि तैयार की है भगवान शिव के सामने, उसे आप यानी कि भोग के रूप में आप पहले तो उन्हें आप भोग लगाएंगे, फिर आप स्वीकार करेंगे। तो जैसे कि हमने कहा कि साथ साथ पूरे आटे और शक्कर लें और फिर आप इसको केले के पत्ते में रखकर शिव जी के सामने भोग लगाने का विशेष महत्व होता है, रख दें। फिर फल, फूल, घी, धूप विधिवत पूजा करें। फिर चांदी के कड़े को शिव परिवार के सामने रखकर दूध जल से शुद्ध करके टीका लगाएं। भगवान शिव का आशीर्वाद लें, माता पार्वती का आशीर्वाद लें। चांदी के कड़े को अपने दाहिने हाथ में बांध लें। फिर संतान सप्तमी की कथा सुने। पूजा के बाद व्रत का कथा सुनने के बाद सात सात पुए जो भगवान को आपने चढ़ाए गए हैं उसमें सात पुए ब्राह्मण को दान दें और सात पुए खुद खाएं। ध्यान रखें, इस दिन भूलकर भी नमक का सेवन ना करें। संतान सप्तमी के व्रत से संतान के कष्ट कटते हैं और उसके जीवन में सुख समृद्धि आती है। तो दोस्तों, पूजा विधि भी बता दी और आपको इसका शुभ मुहूर्त यानी कि आज दो सितंबर को भी आप कर सकते हैं। एक बजकर पचास मिनट के बाद पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा और आप शाम के पहले पहले कर लें। और तीन सितंबर के दिन जो लोग करेंगे, जो महिलाएं करेंगी, वो बारह बज के पच्चीस मिनट से पहले पहले कर लें तो ज़्यादा विशेष रहेगा। तो आप दोनों दिन कर सकती हैं, दो और तीन सितंबर दोनों दिन संतान सप्तमी का। तो इस वीडियो में हमने पूरी जानकारी दी, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, पूजा विधि क्या है, पूरी जानकारी। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बेहद पसंद आया होगा और पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों के बीच आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
जय शिव शंकर, जय माँ पार्वती।